सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की पियम मोदी उत्तरा खंड आ सकते हैं ये एक बड़ी जानकारी इस वक्त मिल रही है कि 11 अक्टूबर को दो दिन के प्रिथारागर जोरे पर पियम नरेंदर मोदी पहुंच सकते हैं और यहाँ पर पियम जनसभा को भी समभूधित कर सकते हैं मैं अक्टूबर के महीने में ही पियम मोदी केदारनाथ धाम और बड़ीनाथ धाम के दर्शन के लिए भी आ सकते हैं ये भी एक जानकारी मिली है तो ग्यारे अक्टूबर को पितौरागर आ सकते हैं प्रधानमंत्री नरिंदर मोदी दो दिन का पितौरागर दौरा उनका रह सकता है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और इसके बाद अक्टूबर के ही महीने में केदारनाथ धाम और बद्रिनाथ धाम भी दर्शन के लिए पियम मोदी आ सकते हैं पहार से लेकर मैदान तक देंगू ने अपनी पैर पसाद लिये हैं वहीं चिकन गुनिया ने भी दस्तक दे दी है राज्जे में डेंगू के ग्यारा सो से जादा मामले सामने आए हैं और डेंगू से अब तक तेरा लोग अपनी जानका वा चुके हैं पॉड़ी के साथ ही ननिता जिले में भी देंगू के केस बड़ रहे है और तून में अब तक तेरा मरीजों की मौत है और अब धीरे धीरे देंगू पे काफी नेंतन हो गया है हमारे साथ जिलों में एक भी केस डेंगू का पॉजिटिव भूए है और अभी तक रिकबरी रेट हमारा जो है वो 85% है कि 85% जो है मरीज ठीक हो गये हैं और जो मरीज होस्पिटल में उनके लिए पूरा उपजार क कि विवस्ता सरकार की तरफ से निशुन की गई हैं वो कही न कहीं अब लोगों को ड्राने लगे हैं ऐसा राजदानी में हम इसले भी बोल रहे हैं क्यूकि राजदानी में ही केवल 700 अमुले وो सामने पहुच गये हैं और ऐसे में राजदान इदेरादून के ही कई अलाके ऐसे हैं जहां पर बहुत तेजी से डैंगू प्यारपस आ रहा है अगर मैं रायपूर की बात करू तो यहां पर केवल यही एक ऐसा छेतर है जहां पर सीधे-सीधे 500 मामले सामने आये हैं तो कहा जा सकता है कि कहीं न कहीं थोड़ी ल मामले रोजाना सामने आ रहे हैं डेली मरीज पोशन है अस्पटालों में इलाज के लिए तो कहा जा सकता है कि तेजी से जिस तरह से डैंगू पैर पसार रहा है तो कहीं न कहीं यह चिंता का विशे बना हुआ है बिल्कुल और कह सकता है कि हर जगा पर यही स्थिती बनी हुई है फ्रशासन निंतजाम तो किये हुए हैं लेकिन इससे पहले हमने देखा कि डैंगू का जो टेस्ट हो रहा था विशाल उसमें भी गडबड़ी के मामले सामने आ रहे थे यानि कि उसमें भी जादा रकम वस तो ऐसे में जो ऑस्पिटल्स हैं जो नीजी लैब्स हैं उन्होंने आपदा में अफसर खोजने कोशिश की और तेजी से उन्होंने अपने रेट इतने ज्यादा बढ़ा दिये कि मरीजों को काफी दिक्कते आने लेगी जिसके पास शासन के और से लेटर जारी कि आप इस तरह से डेंगो मरीजों के साथ खिलवाड होगा या फिर उन्हों से जादा पैसा वसुला जाएगा तो उन पर 25,000 रुपे तक का जुर्माना जो है वो लगाया जाएगा हाला कि अभी भी कई एस्पतालों से शिकायते आ रही हैं लेकिन इस और भी पूरी तरह से जो दिया तरह से कह सकते हैं तमाम चांदकारी साचा करने के लिए बहुत शुक्रिया आपका चली आगे बढ़ते हैं जमू कश्मीर में गोली लगने से शहीद हुए गरवाल राइफल जवान दीपेंदुर सिंग रावत का पार्थिव शरीर पंच्चता तुम्हें विलीन हो गया श शहीद जवान पॉडी जिले के बीरो खाल ब्लॉक की ग्राम पसूरी का रहने वाला था शहीद जवान दीपेंद्र अपने पीछे पत्नी और रतीन साल की बेटी को भी छोड़ गये हैं एक हफते पहले ही दीपेंद्र अपनी छुट्टी पूरी करने के बाद ड्यूटी प विंग कमांडर अनुपम गुसाई की लहल अद्दाक में खाट अटैक से उनका निधन हो गया था विंग कमांडर अनुपम राफेल के पहले टैक्निकल अधिकारी थे जो फ्रांस में ट्रेनिंग लेकर आए थे उनका पार्तिव शरीर वायू सेना के विश्य शिजाहाच ल पितोरागर के वज्जा का एक वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वारल हो रहा है और वीडियो में कोचिंग इंस्टिट्यूट चला रखें दो टीचर्स 16 साल के स्टूडेंट्स को पीटते हुए दिखाई दे रहे हैं कलियोगी शिक्षक स्टूडेंट्स को इतनी बु हो चुकी है तो देख सकते हैं वो वीडियो जो सोशल मीडिया पर लगातार वारल खुरहा है इस तरह कि जलाट टीचर्स पर कारवाई आखिर कब होगी एक बड़ा सवाल बन गया है और पूर्वसेम हरे श्रावत रुड़की में ककड़ी और रायता पाटी में पहुचे वहीं हरे श्रावत पहाडी ककड़ी और साथी रायता का पूरा लुट्व भी लिया इस तोरान में उन्होंने कहा कि सरकार किसानों को मातर 1100 रुपए बीगा मुआफसा दे रही है जो कि किसान के साथ में चलावा है इस तोरान में कही अन्य लोगों से भी उरूरे पाटी की और साथी ककड़ी और रायता का लुट्व भी उठाया तो बागिश्वर उप्चुनाव बीजीपी जीत गई पर हारी हुई कॉंग्रसे से हार मानने को तयार नहीं है और कॉंग्रस नेताओं का क्या कहना है वो भी आपको बताएंगे बागिश्वर की क्लोस फाइट दोहज़र चौबिस सुनाव में अच्छे रिजल्ट का संकेत है ये भी बाते कही जाने एक रिपोर्ट आपको लिखाते हैं चंपावत के बाद बागिश्वर उप्चुनाव जीत कर पीजेपी खुश है तो कॉंग्रेस इस बात से संतुष्ट है कि चंपावत की करादी हाल के मुकाबले हालाद बेतर बिजेपी और कॉंग्रेस की उम्मिदवार में जीत का अंतर 2405 वोट का रहा कॉंग्रेस उम्मिदवार बसंद कुमार को 3842 वोट मिले जबकि पिछले चुनाव में कॉंग्रेस प्रत्याशी रंजीत दास को 20,070 वोट मिले थी इस लिहाज से पिछली बार हार जीत का अंतर 12,000 वोट से ज़ादा का था लिहाजा कॉंग्रेस 10,700 वोट के अंतर को अपनी काम्याबी मान रही है और हार के बावजूत कॉंग्रेस को लगता है कि बद्लाव का असर 2024 के लोगसबाचुनाव के रिजल्ट में देखेगा बागेश्वर की हार में कॉंग्रेस भविश के जीत देख रही है तो उपचुनाव जीत चुकी बीजेपी इसे विपक्षी गरबंधन इंडिया और कॉंग्रेस का भविश बता रही है प्रभारी मंत्री सौरब बहगुडा के मुताबिक पहली बार बागेश्वर में कॉंग्रेस बीजेपी में आमने सामने का मुकाबला हुआ वरना मुकाबला त्रिकोणी ये रहा करता था नतीजे घोशित होने की बागेश्वर उपचुनाव का चैप्टर क्लोज हो चुका है लेकिन रिजल्ट में फेल होने के बावजूद कॉंग्रेस को उम्मीद है कि 2024 की परिक्षा में काम्याभी मिलेगी पर बीजेपी के सामने कॉंग्रेस का इम्तिहान आसान नहीं होने वाला डीपांकरबट न्यूज एटीन देहरा दो बागेश्वर के लेटी गाओं की एक महिला जंगल में घास कारते समय अचानक से खाई में गिर गए वहीं खाई में गिरने से महिला के सिर पर घंबी चोटा गई गाओंवाले खाई से निकाल कर महिला को जला स्पताल ले गए चाहां डॉक्तर ने बहिला कुप्ड़ 뚜़िक कर गया रतक महिला गाओं की महिलाओं के साथ ने पास की जंगर में खास काते के लिए गए थी तब ही पैर फिसन्ने से महिला खाई ने जागो पितौरा गड़का गनगोली हाथ पूरी तरह से बंद रहा विभिन संगचनों ने स्वास्ता विभात के कर्म चारियों को फटाने की मांग को लेकर बंद का आवान किया था स्थानिय लोग प्रभाली चिकित साधिकारी और प्रवर सहयक को हटाने की मांग कर रखे हैं लोगों का रोप है कि इन धूनो कर्मचारियों की कारण गंगोली हाथ की स्वास्ते सेवाएं पूरी तरह से चौपट हो गई है हालात ये बन गए हैं कि प्रभाली चिकित साधिकारी सिस्टम को भी एतर बनाने की बजाए गुटबाजी में लेपता है और जितने भी जन परती निदी हैं इन्होंने एक मुहिम छेड़ी है और इसलिए अब एबेस में बाजार बंद करवाया है दिल्ली में हो रही जी ट्वेंटी का असर अब उत्राखण में भी देखने को मिल रहा है मसूरी टोरिस्ट से गुलजार है तो मसूरी आने वाले परठको को किसी भी प्रकार से जाम में ना जूझना पड़े इसके लिए पुलिस ने प्लान दयार किया है साथी मसूरी में उन्ही परठको को एंट्री दी जारही है जोनके पास में बोटल के बुखित है वही मामले में SP City का गहना है कि आने वाली सरी टूरिस्ट को अलग-अलग diversion plan के तहफे भीज़ा जा रहा है और मेरत रूर्की से आने वाले टूरिस्ट को विज़ा जा जा रहा है और इद्वार से आने वाले टूरिस्ट को डोईवाला से डाइवर्ट करके मसूरी बाइपास अपनी जा जा रहा है भू बैकुंट श्री बद्विनाद धाम स्वयम नारायन भगवान कवास है और बद्विनाद धाम से कुछ दूरी पर संतो पत्सरोवर भी है जहां मानिता है कि स्नान करने के लिए तीनों देफता ब्रह्मा विष्णू और महेश आते हैं एक रपोर्ट देखिये बद्विनाद धाम से 28 किलोमीटर की दूरी पर है सतो पंथ नामक जगा जहां मानिता है कि सतो पंथ विबने सरोवर में विशेश पर्व पर इस्नान करने के लिए तीनों देफता ब्रह्मा विष्णू महेश आते हैं जिसका वर्णन इसकंद पुराण में मिलता है वही एक मानेता है कि मा भारत युद के बाद पांड़ों इसी रास्ते से स्वर्ग जा रहे थे लेकिन केवल धर्म राज युदिस्टिरी स्वर्ग की यात्रा पूरी कर पाए बाकी पांड़ों ने इसी यात्रा मार्क पर अपने अपने शरीत याग दिये सतोपन्थ एक त्रिकोड आत्मक सरोवर है जहां से अलकनन्दा नदी निकलती है भारत के प्रथम गाओं माना के लोग आज भी अपने पित्रों को तरपन देने के लिए सतोपन्थ जाते हैं सतोपन्थ की यात्रा बहुत ही कठिन है और यहां की खड़ी चढ़ाई पार करके ही पहुचा जा सकता है वस्ता सतोपन्थ वस्तान है यहां पे तिनोज दिवता ब्रह्मा विष्णुभेश प्रतेक शंक्रांती आमावस पूर्णिमा यानि परवों के दिनों में अस्तान करते हैं इसा इसकंद पुराण में लिखा है त्रिकोनात्म खुंड दिखता है तीन कोने हिसके और यहीं से मुख्य रूप से अलगन्दा का प्रभाव निस्री तुकार अलगन्दा लिकलती है सतोपंद वो छेतर है जहां पॉंड़ों श्रक के लिगे और यहां से आगे सुना है हमने कि मात्र एक व्यत्य नहीं सतोपंद की यात्रा पर गए हुए परेटकों का कहना है कि हाई एल्टिट्यूड में ऑक्सीजन की भारी कमी हो जाती है और पत्रीले पहाड के साथ बैते जहरने भी मार्ग में बाधा डालते हैं सतोपंद रैक पर लक्षमी वर्ट चक्रतीर से में कई स्थान मार्ग भी दिखाए देते हैं जो काफी रमडिये हैं और साथ ही इस पवित्य स्थान पर साधूसंत तपस्या में लीन दिखाए देते हैं सतोपंद की बात करें तो एकदम बहुत उचायी पर है और काफी चढ़ाई चढ़ने के बाद सतोपंद पहुचा जाता है इससनों की आत्रा का अनुभाव करने के लिए आप भी भगवान बदरी विशाल के खुलने से लेकर सितंबर महिने तक पहुच सकते हैं क्योंकि बरबारी के बाद यहां पहुचना बहुत मुश्किल हो जाता है लेकिन गर्मियों के महिने में यहां की यात्रा बहुत ही रोमाजचक होती है चमोली से न्यूज एटीन के लिए नितिन सेम बाल की रिपूट देरदून से खबर है जहां प्रधान मंतरी ग्राम सड़क योस्टा में बीना एनोसी साथ इंजीनियर्स के काम करने के मामले सामने आए हैं आपको बताने कि PMG SY चीफ समेते साथ इंजीनियर्स के पास में एनोसी नहीं है बावचुद इसके मुकाम कर रही है और अब तक एनोसी रिन्यू करने की कारवाई नहीं कोई है मामले में सचाइब मंतरी सत्पाल महराज को कहना है कि जाज करने के बाद भी इंजीनियर्स पर करवाई की जाएगी तो विदान सबाद देक्ष ने बुला करके चीफ सेकेटरी को कह दिया मैं भी वहाँ पर उपस दित था और काफी सकती रोने की है मैं समझता हूँ इसका मैं कुछ ना कोई सकारात पर इसके परिनाम होंगे चली वह देख लूँगा पर उसकी जाज करा लूँगा पर इक्षन कराके मैं हमें उसका कारवाई करेंगे धन्यवाजी